डिजिटल एजुकेशन व्यूअर ने पूछा है, sir please make a video on best science project modern new ideas for district level science exhibition. इस वीडियो में मैं आपके साथ कुछ आइडिया शेयर कर रहा हूँ कि अगर आप टीचर हैं, पेरेंट हैं या कोई एजुकेशन ऑफिसर हैं तो आप स्टूडेंट्स को गाइडेंस दे सकते हैं कि वो science exhibition के लिए किस किस्म के projects बना सकते हैं। प्रोजेक्ट आइडियाज़ ढूँढने के लिए हम डिफरेंट लेंसेज के थ्रू इस बात को देख सकते हैं और इससे फिर हमारा एक फ्रेमवर्क डेवलप होगा। तो एक लेंस तो है कि करिकुलम बेस्ड साइंस टॉपिक्स पर स्टूडेंट्स projects बना सकते हैं एंड I think आज के दिन स्टूडेंट्स इसी किस्म के projects बना रहे होंगे। दूसरा जो हमारा लेंस है वो जैसा कि डिजिटल एजुकेशन व्यूअर ने पूछा है, हैं नए आइडियाज़। तो ये नए आइडियाज़ हो सकते हैं emerging trends, emerging technologies, challenges and opportunities. For example, emerging technologies पर students artificial intelligence, machine learning, cloud, internet of things, biotechnology, in areas पर projects बना सकते हैं और मैं अभी आपको इन आइडियाज़ दूंगा कि किस किस्म के projects जो हैं वो फीजिबल हैं। स्टूडेंट्स ग्लोबल प्रॉब्लम्स के ऊपर projects बना सकते हैं, climate change, sustainable development, poverty etcetera, because ये जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं या ये जो ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं यही दुनिया को शेप करेंगी जिसमें ये जो यंग स्टूडेंट्स हैं वो ग्रो अप कर रहे हैं। एंड तीसरा लेंस हो सकता है कि नेशनल और लोकल इश्यूज़, कि नेशनल, रीजनल या लोकल लेवल पर किस किस किस्म के चैलेंजेस हैं और किस किस्म की अपॉर्चुनिटीज़ हैं। अगर स्टूडेंट्स इसके बारे में रिसर्च करके कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं तो वो उनके लिए बहुत यूज़फुल रहेगा क्योंकि वो उनके अपने संदर्भ में जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। इन दो लेंसेज के अलावा फिर एक जो तीसरा लेंस है वो है फीजिबिलिटी का, कि स्कूल लेवल पे students given the resource constraints, कि संसाधनों की कमी जो है उसको ध्यान में रखते हुए कौन से projects हैं जो कि एक्चुअली डुएबल हैं। जहाँ तक डुएबिलिटी का सवाल है, स्टूडेंट्स के पास अगर आज के दिन एक पीसी, लैपटॉप और इंटरनेट कनेक्शन है तो ये जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं इनमें से कई सारी चीज़ों पे वो working मॉडल्स बना सकते हैं और इस वीडियो में मैं इन projects के कुछ एग्जांपल्स दूंगा। पर कई सारे ऐसे टॉपिक्स भी हैं जिस पे working मॉडल्स बनाना मुश्किल है, तो मेरे हिसाब से इन टॉपिक्स पर स्टूडेंट्स रिसर्च करके डिजिटल एक्सप्लेनर्स बना सकते हैं। So rather than making a poster on a chart paper, students के लिए कहीं ज़्यादा कूल और एंगेजिंग होगा कि अगर वो for example Google slides use करते हुए प्रेजेंटेशन बनाएं या फ्री ऐप यूज़ करते हुए स्टॉप मोशन एनिमेशन बनाएं या फिर कैनवा जैसा टूल यूज़ करते हुए इन्फोग्राफिक या एनिमेटेड पोस्टर्स बनाएं। अगर आपको डिजिटल एक्सप्लेनर्स के बारे में और जानकारी चाहिए तो आप कमेंट में लिख देना, मैं इस पर एक और वीडियो बना दूंगा।
हम कुछ इमर्जिंग ट्रेंड्स पर नज़र डालते हैं और फिर हम समझेंगे कि इन पे स्टूडेंट्स किस किस्म के प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। तो डेटा एनालिटिक्स जो है वो एक बहुत इंपॉर्टेंट इमर्जिंग ट्रेंड है, क्योंकि जिसको बिग डेटा कहते हैं वो इसलिए हो रहा है क्योंकि जिस किस्म की इंफॉर्मेशन आज के दिन हम सब लोग सोशल मीडिया में डालते हैं या जो सेंसर्स हैं क्योंकि वो सस्ते होते जा रहे हैं, वो जिस किस्म का डेटा जनरेट कर रहे हैं, ये सब जो है ये आधार बन रहा है डेटा एनालिटिक्स का। और डेटा एनालिटिक्स से जुड़ी हुई फील्ड है मशीन लर्निंग और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। एक और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है ब्लॉकचेन। ब्लॉकचेन के बारे में आपने सुना होगा बिटकॉइन के संदर्भ में, मगर बिटकॉइन जैसी क्रिप्टो करेंसीज जो हैं वो ब्लॉकचेन का केवल एक एग्जाम्पल है। ब्लॉकचेन आज के दिन बहुत जगह यूज़ हो रही है, जैसे सप्लाई चेन मैनेजमेंट पर या फिर डिसेंट्रलाइज फाइनेंस पर। डिसेंट्रलाइज फाइनेंस जो फील्ड है वो मेरे हिसाब से अगर कोई कॉमर्स का स्टूडेंट है तो उसको debit what comes in and credit what goes out ये तो पता होना चाहिए क्योंकि ये एग्ज़ाम के लिए इंपॉर्टेंट है। पर कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि डिसेंट्रलाइज फाइनेंस जैसे एरिया के बारे में जानकारी जो कि कॉमर्स और इकोनॉमिक्स की फील्ड को डिसरप्टिव तरीके से मॉडिफाई कर देगा। And not only commerce students, even other streams के स्टूडेंट्स को इसकी जानकारी लाभदायक ही रहेगी। इंटरनेट ऑफ थिंग्स एक और इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है। इसेंशली जब हम एवरीडे थिंग्स में सेंसर्स एम्बेड कर रहे हैं कर रहे हैं और उनको फिर हम क्लाउड से कनेक्ट कर रहे हैं, ये बहुत परवेजिव होती जा रही है। एंड अगेन ये एक गेम चेंजिंग टेक्नोलॉजी है जिसके बारे में स्टूडेंट्स को पता होना चाहिए। क्लाउड कंप्यूटिंग, जिसका एक एग्जाम्पल है टिंकर कैड या जो आप स्क्रैच ऑनलाइन यूज़ कर रहे हो, वो इसलिए कर पा रहे हो क्योंकि वो क्लाउड बेस्ड हैं। पर एंटरप्राइज लेवल की जो क्लाउड कंप्यूटिंग है, चाहे गूगल क्लाउड है या चाहे माइक्रोसॉफ्ट अज्योर या अमेजन वेब सर्विसेज, ये हम किस किस्म से काम करते हैं और किस किस्म से सॉफ्टवेयर यूज़ करते हैं इसको बदल रहा है और स्टूडेंट्स को ये इस, इसके बारे में जानकारी होनी चाहिए। इंटरनेट ऑफ थिंग्स और क्लाउड कंप्यूटिंग से संबंधित चीज़ है एज कंप्यूटिंग, यानी कि जो एज के डिवाइसेस हैं जैसे माइक्रो कंट्रोलर्स या स्मार्टफोन्स, ये आज के दिन किस तरीके से डिफरेंट इंडस्ट्रीज़ और डिफरेंट एरियाज़ को चेंज कर रहे हैं, ये एक और इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिस पे स्टूडेंट्स science exhibition के लिए प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। और इमर्सिव रियलिटी यानी कि वर्चुअल रियलिटी या ऑगमेंटेड रियलिटी या मिक्स्ड रियलिटी, ये एक और इमर्जिंग ट्रेंड है। और जैसा आपने सुना होगा, फेसबुक कंपनी का नाम जो है वो बदल गया है, अब वो मेटा हो गया है। और मार्क जुकरबर्ग ने ये नाम इसलिए बदला है क्योंकि उनको लगता है कि ये वर्चुअल रियलिटी और इमर्सिव रियलिटी जो है आने वाले दशकों में हम आपस में कैसे इंटरेक्ट करते हैं और किस तरीके से ट्रेनिंग और एजुकेशन की फील्ड में बदलाव आएगा, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि स्टूडेंट्स इसके बारे में जानकारी रखें।
सस्टेनेबल डेवलपमेंट और उससे संबंधित सभी topics, climate change, carbon footprint, clean energy, इनमें से कुछ एरियाज़ पे स्टूडेंट्स मॉडल्स बना सकते हैं, जैसे कि कोई विंड मिल बनाना या सोलर सेल यूज़ करके कोई प्रोजेक्ट बनाना, और बाकी चीज़ पर वो रिसर्च कर सकते हैं। बायो इंजीनियरिंग और बायोटेक्नोलॉजी एक और बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है जो कि खासकर जेनेटिक रेवोल्यूशन से कनेक्टेड है। तो जीन थेरेपी है या क्रिस्पर है, इनके बारे में जानकारी होना आज के दिन आवश्यक होता जा रहा है। स्पेस टेक्नोलॉजी एक और एरिया है जिस पर स्टूडेंट्स रिसर्च कर सकते हैं, और क्वांटम टेक्नोलॉजीज़ जैसे क्वांटम कंप्यूटिंग या क्वांटम सेंसर्स, या जो कि लगता है कि ज़्यादा जल्दी पॉसिबल होगी वो है क्वांटम क्रिप्टोग्राफी। तो अगर किसी का साइबर सिक्योरिटी में इंटरेस्ट है तो फिर ये आवश्यक हो जाता है कि उनको क्वांटम क्रिप्टोग्राफी के बारे में जानकारी हो। नेक्स्ट हम एक नज़र डालते हैं कि ये जो इमर्जिंग टेक्नोलॉजीज़ हैं इनमें से कुछ पर किस किस्म के हैंड्स ऑन मॉडल्स स्टूडेंट्स बना सकते हैं। तो डेटा एनालिटिक्स जो है वो बेसिकली है कि अगर हमारे पास बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है तो हम उस इन्फॉर्मेशन से इंसाइट या कोई आइडिया या कोई इन्फ्रेंस कैसे ड्रॉ करते हैं, ये डेटा एनालिटिक्स की फील्ड है। डेटा एनालिटिक्स की फील्ड पर मेरे हिसाब से प्रोजेक्ट्स बनाने का एक सबसे आसान तरीका है साइंस जर्नल ऐप। ये एक फ्री ऐप है और इस पर मैं ऑलरेडी एक डिटेल्ड वीडियो बना बना चुका हूँ। इसेंशली स्टूडेंट के पास जो भी मोबाइल फ़ोन की एक्सेस है, उस मोबाइल फ़ोन पे जितने भी सेंसर्स लगे हैं उसका डेटा ये ऐप रियल टाइम गैदर करती है और उसको विजुअली डिस्प्ले करती है। इवन मोस्ट बेसिक स्मार्टफोन पर आज के दिन तीन सेंसर ज़रूर होते हैं, लाइट सेंसर, साउंड सेंसर और एक्सेलरोमीटर। तो ये ये ऐप यूज़ करते हुए students for example noise pollution पे प्रोजेक्ट बना सकते हैं कि किसी एरिया में नॉइज़ पोल्यूशन कैसे बदलता है, फॉर एग्जांपल शादी के दौरान, या मार्केट वर्सेस ट्रैफिक वर्सेस घर के पास नॉइज़ पोल्यूशन का कितना लेवल चेंज होता है। इस किस्म के हैंड्स ऑन प्रोजेक्ट्स स्टूडेंट्स बना सकते हैं to get a better understanding of data analytics. अगर स्टूडेंट्स के पास माइक्रोबिट वर्जन टू है तो इस पर भी डेटा लॉगिंग पॉसिबल है। तो माइक्रोबिट वर्जन टू पे लगे सारे ऑनबोर्ड सेंसर्स और जो भी सेंसर हम माइक्रोबिट से कनेक्ट करते हैं, हम उनसे रियल टाइम डेटा गैदर कर सकते हैं और फिर उसको हम प्लॉट कर सकते हैं, उसको हम एनालाइज कर सकते हैं। एआई और मशीन लर्निंग पर हैंड्स ऑन मॉडल बनाने के लिए मेरे हिसाब से सबसे अच्छा तरीका है गूगल टीचेबल मशीन। ये एक फ्री टूल है जिस पर स्टूडेंट्स तीन किस्म के मशीन लर्निंग मॉडल बना सकते हैं, image based machine learning, sound based machine learning और पोज बेस्ड मशीन लर्निंग।
एआई और एमएल पर मैं काफ़ी सारे वीडियोस बना चुका हूँ जिनको मैंने कंपाइल किया है एक फ्री ऑनलाइन कोर्स पर। इस कोर्स में मैं टीचेबल मशीन और टीचेबल मशीन को स्क्रैच और माइक्रोबिट से हम कैसे जोड़ के किस किस्म के प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं और फिर स्क्रैच के कई सारे एक्सटेंशंस जैसे कॉग्निमेट्स और मशीन लर्निंग फॉर किड्स, इनको यूज़ करते हुए हम किस किस्म के M L machine learning projects बना सकते हैं। और अगर स्टूडेंट्स के पास अवेलेबल है तो हस्की लेंस जो कि एक विजन सेंसर है उसके साथ हम माइक्रोबिट पर आ, क्या प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। और अगर Arduino Nano thirty three B L E sense जो कि आर्डुइनो का एक रिलेटिवली नया बोर्ड है उसको यूज़ करते हुए एज कंप्यूटिंग और tiny M L, tiny machine learning के प्रोजेक्ट्स, इन सब के ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो ट्यूटोरियल्स बना चुका हूँ। इस कोर्स में मैं और वीडियोस ऐड करता रहूँगा। इंटरनेट ऑफ थिंग्स पे प्रोजेक्ट्स बनाने का एक अच्छा तरीका है थिंग स्पीक वेबसाइट। आप आर्डुइनो और आर्डुइनो से लगे सेंसर्स को थिंग स्पीक वेबसाइट से कनेक्ट कर सकते हो यूजिंग वाईफाई, और फिर आप डेटा कलेक्शन कर सकते हो और उस डेटा को विजुअली अपीलिंग वेज में प्लॉट कर सकते हो। और थिंग स्पीक वेबसाइट पे इन्फ्रेंस ड्रॉ करने, मशीन लर्निंग और इन्फ्रेंस ड्रॉ करने के टूल्स भी अवेलेबल हैं। तो थिंग स्पीक वेबसाइट यूज़ करते हुए स्टूडेंट्स आईओटी के प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। माइक्रोबिट को भी थिंग स्पीक से, थिंग स्पीक डॉट कॉम वेबसाइट से कनेक्ट किया जा सकता है, तो माइक्रोबिट यूज़ करते हुए भी स्टूडेंट्स आईओटी प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। इमर्सिव रियलिटी के लिए गूगल कार्डबोर्ड एक आसान तरीका है, ये अराउंड तीन सौ रुपये का आता है। इसमें आप अपना फ़ोन इंसर्ट करते हो और फ़ोन पर आप गूगल कार्डबोर्ड की फ्री ऐप इंस्टॉल करते हो और फिर इस ऐप में कई सारे इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं जो स्टूडेंट्स एक्सप्लोर कर सकते हैं। और इस ऐप के अलावा यूट्यूब 360 चैनल पर बहुत सारे 360 डिग्री वीडियोस अवेलेबल हैं। तो अगर आप पेरेंट हो या टीचर हो तो आप स्टूडेंट्स को क्यूरेशन के प्रोजेक्ट्स दे सकते हो जो कि वो फिर science exhibition में डिस्प्ले कर सकते हैं। For example better understanding of under water world, या मार्स का सरफेस कैसा लगता है, या फिर दुनिया की सैर और फेमस सिटीज़ की विज़िट। तो इस किस्म के प्रोजेक्ट्स जो हैं वो जब आप गूगल कार्डबोर्ड के थ्रू वर्चुअल रियलिटी में देखते हो तो वो काफ़ी एंगेजिंग हो जाते हैं और स्टूडेंट्स को मज़ा भी आएगा और उनकी जानकारी भी गहरी होगी। स्मार्टफोन पर ऑगमेंटेड रियलिटी ऐप्स चलाने के लिए थोड़ा पावरफुल स्मार्टफोन चाहिए, पर अगर स्टूडेंट्स के पास इसकी एक्सेस है तो ऑगमेंटेड रियलिटी पर भी कई सारी फ्री ऐप्स अवेलेबल हैं। फॉर एग्जांपल जियोजेब्रा एक ऐप है जो कि स्टूडेंट्स को हेल्प करती है ज्योमेट्री और अलजेब्रा की एब्स्ट्रैक्ट कॉन्सेप्ट्स को मोर कॉन्क्रीट वे में समझने के लिए। और अगर उनके पास एक पावरफुल इनफ पीसी या लैपटॉप है तो यूनिटी फ्री सॉफ्टवेयर यूज़ करते हुए वो ऑगमेंटेड रियलिटी और वर्चुअल रियलिटी खुद क्रिएट भी कर सकते हैं।
नेक्स्ट हम एक ओवरव्यू लेते हैं ग्लोबल प्रॉब्लम्स का। आज के दिन जो एक बहुत इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम है वो है क्लाइमेट चेंज और क्लाइमेट चेंज पर स्टूडेंट्स प्रोजेक्ट बना सकते हैं कि क्लाइमेट चेंज का आने वाले दशकों में क्या इम्पैक्ट होगा नेशनल लेवल पर या रीजनल लेवल पर या स्टेट लेवल पर, और क्लाइमेट चेंज को फिर टैकल करने के क्या पॉसिबल सोल्यूशन हैं, किस किस्म की नई टेक्नोलॉजीज़ आ रही हैं, या फिर हमें एज ह्यूमन स्पीशीज़ किस तरीके से अपने को अडेप्ट करना पड़ेगा to live in a warmer world. Inequality एक और बहुत बड़ा प्रॉब्लम एरिया है और इनइक्वालिटी इनकम की हो सकती है, जेंडर की हो सकती है, तो स्टूडेंट्स इसके बारे में अपनी अवेयरनेस बढ़ाने के लिए इस पर भी प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। फूड और वाटर सिक्योरिटी, जैसा हमने अभी यूक्रेन वॉर में देखा है कि फूड या ग्रेन्स जो हैं वो एक वॉर का मुद्दा या उसका कॉन्सिक्वेंस बन सकते हैं, और कहा जा रहा है कि आने वाली जो मेजर वॉर्स होंगी वो वाटर सिक्योरिटी के ऊपर होंगी। तो ये एक इंटरेस्टिंग एरिया है जिस पे स्टूडेंट्स की जानकारी होनी चाहिए। एजुकेशन बहुत बड़ा चैलेंज है और एजुकेशन को कैसे उसको ज़्यादा रेलेवेंट और एंगेजिंग बनाया जा सकता है, इस पर I am sure students के कई सारे आइडियाज़ होंगे क्योंकि वो खुद भुक्तभोगी हैं, तो इस पर वो प्रोजेक्ट बना सकते हैं। कोविड पैंडमिक ने हमें दिखाया है कि जो डिजीज़ेज़ हैं उनको समझना कितना इंपॉर्टेंट होता जा रहा है और वो किस तेज़ी से आज के दिन की इंटरडिपेंडेंट दुनिया में फैल सकती हैं। और ना सिर्फ physiological diseases but even mental health का जो इशू है वो बहुत इंपॉर्टेंट इशू है, और ये इशू स्टूडेंट्स के लिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि एग्ज़ाम की स्ट्रेस है या फिर और जो FOMO, fear of missing out और इस किस्म की जो मेंटल हेल्थ इश्यूज़ हैं, स्टूडेंट्स इस पर शोध करेंगे तो वो उनके अपने हित में है कि वो अपनी परेशानियों को ज़्यादा अच्छे तरीके से समझें ताकि फिर वो उसको टैकल भी कर पाएँ। फिर एजिंग सोसाइटीज़ हैं या फिर टेररिज्म है या जियोपॉलिटिक्स है, ये और ग्लोबल प्रॉब्लम्स हैं जिस पे स्टूडेंट्स प्रोजेक्ट्स बना सकते हैं। इनमें से कई सारे टॉपिक्स पर मैं ऑलरेडी वीडियोस बना चुका हूँ। फॉर एग्जांपल एजुकेशन पर मेरे वीडियोस हैं, मेंटल हेल्थ, स्ट्रेस और उसका हेल्थ पर इम्पैक्ट, इस पर मेरे वीडियोस हैं। ब्लॉकचेन, एआई और इमर्जिंग ट्रेंड्स जैसे गिग इकोनॉमी या फोर्थ इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन या फिर जेनेटिक रेवोल्यूशन और इंटरनेट ऑफ थिंग्स, इन सब पर अ, मेरे वीडियोस अवेलेबल हैं। एंड ऑफ कोर्स इन टॉपिक्स पर ऑनलाइन और यूट्यूब पर बहुत जानकारी अवेलेबल है जिसको रिसर्च के लिए यूज़ करके स्टूडेंट्स डिजिटल एक्सप्लेनर्स बना सकते हैं। एंड फाइनली जो तीसरा लेंस है साइंस प्रोजेक्ट्स के नए आइडिया सोचने का, वो है नेशनल लेवल प्रॉब्लम्स या रीजनल लेवल प्रॉब्लम्स या लोकल कॉन्टेक्स्ट में क्या अपॉर्चुनिटीज़ और चैलेंजेस हैं, इनके ऊपर शोध करके, इनके ऊपर रिसर्च करके प्रोजेक्ट्स बनाना, ये भी एक एरिया हो सकता है जिस पर स्टूडेंट्स नेक्स्ट science exhibition के लिए प्रोजेक्ट्स बनाएं। तो I hope digital education viewer ने जो सवाल पूछा था, इस वीडियो में मैं उनको कुछ आइडियाज़ दे पाया जो उनके लिए और बाकी व्यूअर्स के लिए यूज़फुल रहेंगे।